नमस्कार, आप देख रहे हैं AB star news. मैं हूं आपके साथ भावना त्रिपाठी। वक्त तो चला है हमारे खास बुलेटिन अपना उत्तर प्रदेश का। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे फिरोजाबाद की खबर के साथ, जहां करनी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की हत्या को लेकर लोगों ने कैंडल मार्च निकाला। अलग अलग संगठनों से जुड़े कार्यकर्ताओं ने हाथ में कैंडल लेकर हत्यारों के एनकाउंटर करने की मांग की। इसके साथ ही राजपूत समाज ने राजस्थान में भी योगी पैटर्न पर माफियाओं का सफाया करने की मांग भी की। रामपुर में विकसित भारत संकल्प यात्रा का शुभारंभ हुआ। पूर्व कैबिनेट मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने कार्यक्रम का शुभारंभ किया। बीजेपी के जिला अध्यक्ष हंसराज पप्पू के साथ भाजपा तमाम अधिकारी मौजूद थे। विकसित भारत संकल्प यात्रा के माध्यम से केंद्र सरकार और राज्य सरकार की कल्याणकारी योजनाओं के बारे में भी गांव की जनता को जानकारी दी। इसके साथ ही मुख्तार अब्बास नकवी ने इंडिया गठबंधन पर भी निशाना साधा। सुनिए मुख्तार अंसारी नकवी ने क्या कहा।
देखिए, नरेंद्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की गारंटी ने कई जो दुकानें थीं उन पे तालाबंदी और नाकाबंदी करा दी है, क्योंकि जो ये दुकानें थीं ये केवल सियासी शोषण और राजनीतिक शोषण के ज़रिए लोगों के सशक्तिकरण का अपहरण करने में विश्वास करती थी, उसको जो है वो उस पर कहीं ना कहीं रोक लगाने का विश्वास करती थी। इसलिए इस नरेंद्र मोदी जी की गारंटी के बाद नरेंद्र मोदी जी के काम की गिनती और करिश्मे के गणित ने जो समाजवादी टीपू है और सामंती सुल्तान है, उनके जो सपनों का एक सल्तनत थी, उस सपनों की सल्तनत का जो है वो सुपड़ा साफ किया है। और आज।
अगली खबर रामपुर से है, जहां पुलिस और पशु तस्करों के बीच मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ में एक पशु तस्कर के पैर में गोली लग गई, तो वहीं एक पशु तस्कर फरार होने में कामयाब हो गया। घायल को अस्पताल में भर्ती कराया गया। आपको बता दें कि घायल पशु तस्कर पच्चीस हजार का इनामी था।
नामक अभियुक्त है जो थाना सैफनी का रहने वाला है। विगत माह थाना पटवई में एक गोकशी की घटना हुई थी, जिसमें इसका नाम प्रकाश में आया था और यह फरार चल रहा था।
गिरफ्तारी के लिए इसके ऊपर पच्चीस हज़ार रुपये का इनाम रखा गया था। आज थाना सैफनी क्षेत्र में थाना सैफनी पुलिस और एस ओ जी की अपराधियों की धरपकड़ कर रहे थे। इतने में आज दिन में ही दो व्यक्ति भागते हुए दिखाई दिए। पीछा करने पर उनके द्वारा पुलिस पर फायर किया गया। आत्मरक्षार्थ पुलिस फायरिंग में इस अभियुक्त के पैर में गोली लगी और इसे।
बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे गोंडा की खबर के साथ, जहां नगर पालिका प्रशासन गरीबों के आशियानों पर बुलडोजर चला रहा है, जिससे लोग फुटपाथ पर रहने को मजबूर हैं। पीड़ितों ने बताया कि अतिक्रमण का आरोप लगाकर गरीबों के पक्के मकान को नगरपालिका बुलडोजर से गिरा रही है।
सड़क के किनारे लोग हैं जो बढ़ बढ़ के बना लिए हैं, अवैध अतिक्रमण किए, उनको हटाया गया, अस्थायी अतिक्रमण में हटाया गया है। इसमें मैं उल्लेखनीय करना चाहूँगा कि अस्थायी अतिक्रमण हटाया गया, स्थायी अतिक्रमण बिल्कुल भी नहीं हटाया गया है। किसी का भी घर नहीं तोड़ा गया है, किसी भी गरीब को नहीं उजाड़ा गया है। और जहाँ तक रही नगर पालिका के नोटिस के बाद, वो उनका अपना विधिक प्रक्रिया है, वो अपना कर रहे हैं। वो नोटिस दे के जो भी विधिक प्रक्रिया होगी उसके तहत अगर कोई अवैध अतिक्रमण किया होगा, पूरा ख्याल रखते हुए गरीबों को जो सरकार की मंशा है उनको किसी गरीब को ना उजाड़ते हुए उनको पुनर्स्थापन करते हुए हम सरकारी जमीन को बचाएंगे और अवैध अतिक्रमण मुक्त कराएंगे। लेकिन अभी जो अभियान चला है उसमें कोई भी एक भी स्थायी घर नहीं तोड़ा गया है या अतिक्रमण मुक्त किया गया है। जो अस्थायी सड़क के किनारे लोग बना लेते हैं या फिर थोड़ा आगे बढ़ा के रास्ता सकरा कर दिए हैं, उनको दो तीन बार नोटिस देने के बाद ही ये अवैध अतिक्रमण हटाया गया। जी देखिए, मैंने पहले ही बोल दिया है कि अभी जो अतिक्रमण अभियान चला था उसमें कोई भी पक्के मकान नहीं धराशायी किए गए, लेकिन नगर पालिका के द्वारा जैसे आपके द्वारा अवगत कराया जा रहा है कि ऐसा कोई कार्रवाई की जा रही है तो उसको देखा जाएगा कि प्रॉपर नोटिस दी जाए, और अगर वो अवैध हैं, कई कई लोग होते हैं यहाँ पे अवैध भी कब्जा किए, उनका घर है भी, फिर भी अवैध अतिक्रमण किए हुए हैं, तो ऐसे लोग को चिन्हित करते हुए ये आशा है कि मैं आश्वासन कर रहा हूँ कि किसी गरीब को उजाड़ा नहीं जाएगा।
और हमारे लोग के साथ अन्याय हुआ है। रामलीला ग्राउंड के सामने तहसील रोड, सदर बाजार, वार्ड नंबर तेरह पंद्रह, हम लोग रही तो हमारे लोग के जो है मकान तोड़ दिया गया है और उजाड़ने के लिए हमको लोग को नोटिस नहीं मिली है। खाली अनाउंस हुआ है और छोटे छोटे बच्चे ठंडी में लेकर हम कहाँ जाएं, और हमारे सयान सयान लड़कियां भी हैं।
से नहीं, उन्नीस सौ पंचानवे से लोग बसे हैं यहाँ पर। पंचानवे से बसाने वाला कौन है? ना मेरी ये तहसील रोड से चालीस बीस कदम के ऊपर तहसील खड़ी है, चालीस कदम के ऊपर थाना खड़ा है, आपके आधा किलोमीटर नहीं होगी नगर पालिका खड़ी है। अगर ये नजूल जमीन के ऊपर अवैध कहते हैं तो अवैध का अवैध कब कहा जाता है? जब कोई आदमी नया बासिंदा होता है उसको अवैध कहा जाता है।
पचास साल से बासिंदा।
आज दो बजे फिर से
आज क्या कहा है? आज।
अगली खबर बांदा से है, जहां जिला कांग्रेस कमेटी ने जिला अधिकारी कार्यालय के सामने प्रदर्शन किया। कमेटी ने खाद बीज की समस्या को लेकर जिला अधिकारी के माध्यम से राज्यपाल को ज्ञापन भेजा। किसानों को उचित मूल्य पर समय से खाद बीज उपलब्ध कराए जाने की मांग भी की।
हमारे प्रदेश कांग्रेस कमेटी के नेतृत्व में पूरे प्रदेश में हर जिले में आज जो है किसानों का जो ये अव्यवस्था फैली हुई है खाद और बीज, इसको लेकर के आज हमारे राष्ट्र राज्यपाल महोदय से मांग है कि प्रदेश सरकार को उचित निर्देश जारी करें, जिससे किसानों को उचित मूल्य पर खाद मिल सके।
आज किसको ज्ञापन दिया है आपने?
आज माननीय जिलाधिकारी महोदय।
बाराबंकी में दो बदमाश तांत्रिक बनकर युवती की झोपड़ी में दाखिल हो गए और युवती के साथ दुष्कर्म किया। युवती की चीख सुनकर युवती की मां और दादी ने बदमाशों को धर दबोचा। इसके बाद ग्रामीणों ने भी बदमाशों के साथ मारपीट की और पुलिस ने दोनों बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया है। मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है।
काल बड़ा लफड़ा भा।
हम्म। कैसे का?
ऐसा हो
हाँ हाँ हाँ, तुम वो का करो, बात करो।
हम्म।
बात का भाई है पोतिया पतवा लेके आई खाए और ये बबना इतिर बैठे ये
हम्म। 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 अच्छा।
बस तो पोती बुला लेगा और पतवा इतिर बैठी ये जगह।
हम्म।
और बिटिया खा, खाना नहीं खा रहा है, बिटिया खाना नहीं खा रहे हैं, बस भीतर बुला लेगा। और वो कहा थे हुट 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 अंदर न जाओ। बस भैया दस मिनट लाग बस बिटिया नहीं आई, बस पतवा पहुंची मारे लागी मारे लागी मारे लागी।
हम्म।
भैया लाठी हम मार पाए धीरे धीरे फिर आदमी जुट गया सब भवन छूटी।
रामनगर थाना क्षेत्र के एक गांव में दो युवकों के द्वारा तंत्र मंत्र का झांसा दे करके एक लड़की के साथ तीन सौ छिहत्तर डी चार सौ बावन का अपराध किया गया। ये दो युवक राहुल और मनोज नामक व्यक्ति जो सफदरगंज थाना क्षेत्र के रहने वाले थे, इनको गिरफ्तार कर लिया गया है। इनके विरुद्ध विधिक कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है। लड़की का मेडिकल आज करा करके।
पीलीभीत में एक व्यापारी के घर में लाखों की चोरी हो गई। जानकारी के मुताबिक व्यापारी किराए के मकान पर रहता था। व्यापारी ने मकान मालिक समेत चार लोगों पर मुकदमा दर्ज करवाया है। पीड़ित ने बताया कि रोज सुबह नौ बजे वो दुकान चला जाता था। इसी बीच चोरों ने उनके कमरे का ताला तोड़ा और सोने चांदी के जेवरात चोरी कर ले गए। मऊ में एक बस अनियंत्रित होकर पलट गई। हादसे में सात बच्चे गंभीर रूप से घायल हो गए। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने बच्चों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया।
मंडाव में।
कैसे पलटी है?
अरे ब्रेक नहीं मारा, हैंडल घुमाया, डायरेक्ट खेत में गिर गई।
मामला सर, ये बच्चे हम लोग के स्कूल आ रहे थे, मड़ाव के पास बस पलट गई और ड्राइवर छोड़ के भाग गया। ड्राइवर अनट्रेंड ड्राइवर है। स्कूल का ना कोई मैनेजमेंट आया, अब तक तीन घंटा घटना हो गई, तीन तीन घंटे हो गए, ना मैनेजमेंट आया ना कोई टीचर आया। किसी ने बच्चों बच्चे हमारे क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, बच्चों को कहाँ चोट लगी है, स्कूल प्रशासन को इससे कोई मतलब नहीं है।
कितने बच्चे थे सर बस में?
लगभग साठ बच्चे थे।
लखीमपुर खीरी में एक युवती की हत्या कर दी गई। परिजनों ने ससुराल पक्ष पर हत्या का आरोप लगाया है। परिजनों की माने तो ससुराल पक्ष के लोग लगातार युवती से दहेज की मांग कर रहे थे, जो पूरी ना की जाने पर ससुराल पक्ष के लोगों ने युवती की हत्या कर दी।
हमारी लड़की की गायत्री।
क्या नाम था? गायत्री देवी।
हाँ,
कितने माह पहले शादी हुई थी?
जो मैं कहीं है।
मई, यानी करीब सात माह पहले।
जी,
कहाँ से की थी?
सिसैया क्रेसर गाँव।
सिसैया क्रेशर से। अच्छा, क्या हुआ, कैसे इनकी मौत हो गई?
महज बारह बजे कल फोन आवा है।
हम्म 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 हम्म
फिर पड़ोस से ऐसे रिश्तेदारी से कि गायत्री फांसी लगा ली है।
हम्म
तब हम अपने दौड़ा भागी कि हम वहाँ पहुँचन जाए, तभी लोग मिले नहीं कोई।
हम्म हम्म हम्म।
आए हमरी बिटिया कैसे बताई दी। हमरी बिटिया जो गए रहन तो बिटिया हमरी परी रहे। मारी बिटिया हमरे मार डारिन है। आए हमरी बच्चा के हम।
बुलेटिन के आखिर में बात करेंगे अलीगढ़ की, जहां एक किसान ने बिजली विभाग से तंग आकर आत्महत्या कर ली। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पोस्टमार्टम के बाद पुलिस ने शव परिजनों को सौंप दिया, जिसके बाद परिजन शव को लेकर लाल डिग्गी बिजली घर पहुंचे और बिजली घर के सामने शव को रखकर प्रदर्शन किया। जानकारी के मुताबिक मृतक किसान ने जून में अपने खेत में निजी कूल नलकूप कनेक्शन लगवाया था। कनेक्शन लगने के चौदह दिन बाद किसी कारण से बिजली विभाग के द्वारा पोल से उनका कनेक्शन काट दिया गया। खेत में चालीस बीघा फसल खड़ी हुई थी और पानी नहीं लग पा रहा था, जिसको लेकर किसान हर रोज बिजली विभाग के चक्कर लगा रहा था। आरोप है कि लगातार चक्कर लगाने के बावजूद भी उनका कनेक्शन नहीं लगाया गया, जिसके चलते उनकी चालीस बीघा फसल खराब हो गई।
ये था कि इन्होंने छः महीना पहले कनेक्शन कराया था बिजली निजी नलकूप का। तो चौदह दिन लाइन चली, लाइन को जे ई द्वारा गड़वाया गया था, एस डी ओ ने नक्शा बना करके पास पास किया था और नक्शा के आधार पर लाइन को गड़वाया था। खुद जे ई साहब ने उसे पास करके चालू कराया था। उसके चौदह दिन बाद बारिश के समय एक वहाँ पेड़ के पेड़ में करंट आने से एक व्यक्ति की मौत हो गई थी। तब से एस डी ओ साहब और जे ई साहब ने लाइन को काट दिया। चालीस बीघा धान सूख सूख के राख हो गए और यहाँ हम चक्कर लगाते रहे कि लाइन को जुड़वा दीजिए, हमारी फसल नष्ट हो रही है। इन्होंने कोई सुनवाई नहीं की और जो आ, समर लगाई थी कर्जा लेकर के, बहुत कर्जा के सी सी भी ली थी, अन्य लोगों से भी कर्जा लिया था, कर्जा लेकर के, क्योंकि पानी का कोई साधन नहीं था खेत पर, तो पान, पानी का साधन किया था। उसके बाद में इन्होंने लाइन को नहीं जुड़वाया और इन्होंने कहा दूसरा एस्टीमेट बनवा लीजिए, दूसरा एस्टीमेट बनवाया, लेकिन इन्होंने उसको भी पास नहीं किया और एक लाख रुपए अलग से मांगते थे। और इनके तीन बच्चे हैं, तीनों नाबालिग हैं। और एस डी ओ साहब सत्यजन सिंह, इन्होंने यहाँ से इनको जब प्रताड़ित किया गया, यहाँ से भगाया गया, धमकाया गया, जाइए।
मौत कैसे हुई है इनकी?
अपना उत्तर प्रदेश में फिलहाल के लिए बस इतना ही। ताज़ा तमाम अपडेट्स के साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए AB star news.